है नमस्कार दोस्तों स्वागे था आप सभी गए करने और एक्साइटिंग वीडियो में दोस्तों फाइनली मैं लेकर आगया हूँ इस महिने के 10 बहुत ही अमेजिंग आप्लिकेशन्स आप सभी के सामने तो उमीद करता हूँ आप सभी कोई वीडियो बहुत पसंद आएगी तो अभी इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब किये बिना कहीं मत जाईएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको हमेशा इसी तरीकी की वीडियो मेरे चैनल पर देखने को मिलती रहें तो बिना किसी तरी के वीडियो में आगे बढ़ते तो नमर न में जो एप्लिकेशन मैंने रखी हुई है वो है बिलीव अब बिलीव एप्लिकेशन क्या करती है आप लोग को पता है चाइनीज एप्लिकेशन हमारे डेटा वेटा चुरा लेती है और इसी खराब हरकते कर देती है इस वज़े से गौर्णनमेंट ने भी सही स्ट चाइनीज एप्लिकेशन का बताती है कि आपके फोन में कौन सी चाइनीज एप्लिकेशन इंस्टॉल्ड है और फिर उसका रिप्लेस्मेंट के भी ऑप्शन देती है तो कई बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार मैं ये चाइनीज एप्लिकेशन तो यूज कर रहा हूं ल इसमें अलागला डिलेयर सूतियों और अलग तरीके से हिलती हैं तो वही हिसाब किताब है इस application का ये किसी भी normal photo को उस 3D parallax photo में convert कर सकती है चाहे वो आपने किसी भी phone के camera से खीची हो कोई फरक नी पड़ता बस इस application में उसे डाली और edit कर लीजी और आपको देखने को मिलेग ये completely 3D parallax photo अगली application हमारी list में है stickerly stickerly क्या करती है basically आप लोगों को अगर custom stickers बनाने का मन है तो ये application आपका काम बहुत असान कर देती है बस इस application में जाए अपनी कोई भी photo को डाली ए photo को select करने के बाद कोई भी चीज आप crop कर सकते हैं आप चाहे तो selective edit भी कर सकते हैं जिसकी मदद से आप सिरो पुरा face face sticker में डाल पाएंगे या फिर आप चाहे तो पुरा square में sticker बना सकते हैं तो इस तरीके से कोई भी sticker आप create कर सकते हैं फिर आप उन्हें अपने दोस्तों को send कर सकते हैं whatsapp पे हाइक पे किसी भी application पे किसी भी messages application पे आप उन्हें send कर सकते हैं stickerly की दूसरे से काफी अलग है जो पहली वाल पेफर application है वो है ultrapix ultrapix क्या करती है basically आप लोग को notch वाल पेपर देखने को मिल जाते हैं इसमें most of the cases में जिसमें बीच में notch होती है जो वी वाली notch होती है जो drop notch होती है वो supported हैं उसके हिसाब से आपको बहुत amazing wallpapers देखने को मिल जा जाते हैं जो आपके phone के dew drop notch को support करते हैं वो वी वाली notch को support करते हैं तो काफी amazing चीज है आप लोग को इस wallpaper application से करने को मिल जाए है अगर आपके पास एक phone है notch वाला तो आप live wallpaper लगा सकते हो बहुत cool cool like goku को मिल जाता है और क्या चाहिए goku आगे अपना next application हमारी list में है always on bus always on display screen कुछ नहीं है application के नाम के आगे सिर्फ always on तो यह application basically काम वही करती है always on display का काम करती है लेकिन इसमें आप लोगों को काफी customization वाले features देखने को मिल जाते हैं और सबसे चीजी बात इस application में यह है कि यह lag नहीं करती जब भी आप lock screen को unlock lock करते हो तो hang नहीं करती lag नहीं करती तो कर सकते हो धेरों option मिल जाते हैं कस्टोमाइजेशन के always on में तो अगर आप एक always on display वाली application ढूंड रहे हो तो इसे try करो मैं recommend करूँ अगर आपके phone में AMOLED display है AMOLED panel है तो ही इस application को try करना otherwise IPS पर भी कर सकते हो बट उतना मजा नहीं आएगा मेरे दोस्त अगली application हमारी list में है made in India और यह application बहुत कमाल किया है basically आप कोई नया product खरीदने चाहते हो चाहिए वो दूद का packet हो या फिर नया mobile phone हो उस हर packet के पीछे एक barcode रहता है तो उस barcode को अगर आप इस application से scan करोगे तो यह application आपको बता देगी क्या यह product इंडिया में बनाए या फिर किस country में बनाए तो अ यह vary करता है यार कई बार product बाहर बना होता है लेकिन उस product की registration इंडिया में होती है तो उस cases में भी यह इंडिया का ही दिखाएगा barcode scan करने पर भी तो वो technically तो गलत है लेकिन still जब registration इंडिया में हो यह तो उसे इंडिया का दिखाएगा तो वहाँ पर यह application थोड़ी सी गलत साबित हो जाती है लेकिन 90% of the time सही काम करती है मुझे personally पसंद आई कि ऐसी application भी exist करती है दोस्तों अगली application आप लोग का दुख दर्द बहुत solve कर देगी अगली application का नाम है quick cursor आप लोग को पता है आजकल phone 6.6 inch के आ रहे हैं तो एक hand से use करना possible नहीं हो पाता है तो यह application वही swipe कर सकते हैं तो आप लोग को एक dot देखने को मिल जाएगा mouse का pointer जैसे देखने को मिल जाएगा फिर आप उससे ऊपर की चीज़े access कर सकते हो तो काफी easy हो जाता है तो आप single handedly अपने phone को काफी मज़े से access कर सकते हो like कोई भी चीज़ top पे notification sheet pull down करनी है तो आप वो नीचे से ह कर सकते हो बिना top तक reach करें या फिर दूसरे hand की मदद लिए तो single handedly phone को use करने का सही तरीका है दोस्तों आप लोग को पता है अभी cam scanner application ban हो गई है cam scanner भी चाइनीज application थी और उन 59 applications में आई थी जो government ने बैन करी है तो but cam scanner जो है न काम काफी सही करती थी हमारे document scan करा देती थी त काफी simple हो जाता था उससे तो यहां पर मैं आप लोग एक made in India application बताने वाला हूँ अगेल यह video sponsored नहीं है किसी भी application से मुझे personally अच्छी लगी इसलिए बता रहा हूँ इस application का नाम है कागल तो इस application को install करी और आपने कोई भी कागजाद आप इससे scan कर सकते हैं और उसे as a digital document बना करके भी save कर सकते हैं उसे PDF के format में भी आप बना करके save कर सकते हैं made in India अप है जरू ट्राइ करना अगर कोई अच्छा valid genuine cam scanner का alternative है तो वो यह application है कागज ट्राइ करो दूस्तों मैंने आप लोगों को इससे बोला था ना कि दो wallpaper की application बताने वाला हूँ इस video में तो दूसरी wallpaper की application है वालेक्स अब वालेक्स काफी unique wallpaper की application है अब इसमें आपको live wallpaper तो नहीं मिलते है लेकिन static wallpaper ही इतने कमाल के मिलते हैं और सबसे अची बात इस application का user interface मुझे लगा है क्योंकि काफी unique way में आप लोगों को wallpaper present कर देता है ये screen पे जो आप लोगों को देखने में भी मज़ा मज़ा आता है और फिर उसे as a wallpaper set करने में भी मज़ा आता है तो यहां पर आप लोगो vast variety की categories मिल जाती है जैसे abstract हो गए anime हो गई cartoon हो गई तो आप जो चाहे minions हो गए मेरे favorite तो यह सब चीज़े आप लगा सकते हो as a wallpaper इस application की मदद से तो जरू try करना wallex चलो दोस्तों almost सारे categories हम में बात नहीं करिए तो इस application का नाम है macOS launcher अब यह बिल्कुल macOS वाला feel देगा आपके phone को तो देखने में काफी subtle लगता है अगर आप macOS try करना चाहते हो उसकी theme try करना चाहते हो completely macOS तो नहीं है लेकिन सिर्व उसकी theme है तो आप उसकी theme try कर सकते हो इस launcher की मदद से अपने android phone म दिखने में काफी cool लगता है और functionality भी almost सारी काम करती है तो दिक्कत वाली बात नहीं है try करो काफी अच्छी application है दोस्तो सभी application के link नीचे description में आए तो आपको जो video में से application पसंद आई है उसे आप download कर सकते हो अपने हिसाब से video को like जरूर करना और channel को subscribe करना मत भूलना अगल नेक्स्ट वीडियो में तब तक आप लोग अपना ध्यान रहिए गर में रहिए सेफ रहिए और जैंद वन्ले मात्रम टेक कैर पाइबाए